पुछ सिन्ट उनिंस हमाफ लोग przed रहे हुख Nah вод आगप लोग को पढ़ा रहे हैं इनम सिकंडियरका सब्जेक्ट मिड्वाइफ़ी में मिड्वाइफ़ी में आजहमाफ लोग को पढ़ा रहे हैं गर्भावस्था की यसमान्यता है एबनॉर्म टीस अफ प्रेग्नजी जिस मे आज हम आप लोगों पढ़ा रहे हैं गर्भावस्था में malaria in pregnancy के बारे में तो देखिए गर्भावस्था में malaria in pregnancy गर्भावस्था के दौरान malaria विश्व में मात्री रुगडता का प्रमुक कारण तथा खराब जन परिडामों की तरफ से ले कर जाता है गर्भती महिलाओं में शामान महिलाओं की अपेच्छा malaria का खत्रा होना अधिक पाय जाता है गर्भावस्था के दौरान malaria शंक्रमन महिला तथा उसके शिशु के लिए खत्रे के साथ ही एक महत्तोपूर शारुजनिक स्वास समश्या है प्रेगनेंसी के दौरान malaria शंक्रमन मुलेरिया का इन्फेक्शन जो है प्रेगनेंट उमन और उसके शिश्व के लिए एक सारुजनिक स्वास्थ समश्या है प्लाजमोडियम फालसी फेरम शंक्रमन के कारड़ जटिलताएं अधिक होती है गर्भावस्ता में मलेरिया के लच्छत अथा जटिलताएं विशेश भौगोलिक छेत्र में मलेरिया संचरण की तिर्वता था व्यक्तिगत प्रतिरच्छा अस्तर के अनुशार अलग लग होती है प्रेगनेंसी में मलेरिया के लच्षता जतिन्ताएं जो होती हैं विशेश भगलिक परिश्टियों में अलग अलग होती हैं उच्च संचरण शेत्रों में जहां अधिग्रहित प्रतिरच्छा का अस्तर अधिक होता है उच्च संचरण शेत्र जहां अधिग्रहर प्रतिरच्छा का अस्तर अधिक होता है वहां प्लाज्मोडियम, फालसिफेरम, मात्र एनेमिया तथा प्लेशेंटा पर जीवी की उफ़स्तिती के कारण कम वजन का सिश्व पैदा हो सकता है उच्च संचरण शेत्रों में जहां अधिग्रहित प्रतिरच्छा का अस्तर अधिक वपाय जाता है वहां प्लाज्मोडियम, फालसिफेरम, मात्र एनेमिया तथा प्लेशेंटा पर जीवी की उफ़स्तिती के कारण कम वजन वाले लूब वेट वाले शिश्व पैदा होते हैं जो शिश्व मृत्तु की संभावनाओं को बढ़ाता है जिसका कारण है कि शिश्व मित्तु संभावनाओं को बढ़ाना प्लाज्मोडियम, फालसिफेरम, संक्रमड के प्रतिकूल प्रभाव, प्रतम गर्भा महिलाओं में अधिक अश्पष्ट होता है प्लाजमोडियम, फालसिफेरम, संक्रमड के प्रत्कूल प्रभा, प्रत्कूल इफेक्ट जो हते हैं, वह प्रथम गर्वती महिलाओं में अधिक अश्पेष्ट पाये जाता है, कम संचरण वाले छेतर में जहां अधिग्रहित प्रत्रयच्छा का अस्तर कम होता है, वहां प् इस प्रकार के छेतर में सभी गर्वती महिलाएं, चाहे वे कितनी ही बार गर्वती हुई हो, कितनी बार ही गर्वती क्यों नहों, कितनी बार ही प्रिग्नेंट क्यों नहों, वहां मलेरिया, वह जो है मलेरिया की छेतर में आ सकती है, आ जाती है, प्लाजमोडियम वाइवेक्स संक्रमण में भी मात्री एनमिया तथा कम बजन वाले शिशु के खत्रे को बढ़ाता है, प्लाजमोडियम वाइवेक्स संक्रमण में भी जो मात्री एनमिया तथा कम बजन वाले शिशु का खत्रा बढ़ जाता है, प्लाजमोडियम वाइवेक्स के कारल लगभग दो से तीन शिशु कम जो कम बजन के पैदा होते हैं, जिनकी मृत्यू की संभावनाएं अधिक होती हैं फ्लाजमोडियम वाइवेक्स की कारालगबग 2-3 प्रसद जो शिशु कम बजन वाले पैदा होते हैं जिसकी मृत्यू की संभावनाएं जो है अधिक होती हैं चिन इवं लच्छड साइन एन शिंटम क्या है सीत वस्था गॉल्ड स्टेज में Ap i개를 डेखिये में शिर्दंग होना कि और्डनिं डर्ध होना में कि JEत तवस्था में नेक्स देखिए सब्ड़ वस्था में अधिक हैं तेज बुखाराना पल्स दर का बढ़ना प्रेग्नेंट उमन को तेजी से बुखाराना उसके पल्स दर का बढ़ जाना सरीर जो है उसका सरीर इसकी बाड़ी जो है गर्म होना गर्म होता है सिर्ध में दर्ध होने लगता है चेहरा उसका चेहरा जो है प्रेग्नेंट उमन का सबी लच्षर पाए जाते हैं गर्मवस्था में थाड पसीना वस्था शुर्टिन E Она बुखार कम हो कमजोरी महसूस होना प्रेग्नेन्ट उमन को प्रेगनेन्सी के दाằng मलेरिया थे उसे रहाँ पसीना आता है उसे बुखार कम लगती है और कमजोरी मसूस होती है देखिए है प्लबंधन मैनेजमेंट किस तरह से करें जो है मलेरिया का गर्वास का मिलेरिया की सतरह से परभंधन करें मलेरिया का सिग्र निदान करना और उसका सिग्र उपचार करना ड्रेटमेंट करना महिला का सलफा डाक्सीन पाइरी मेटाइन के साथ निवारक उपचार सुरू करना महिला का सलफा डाक्सीन पाइरी मेटाइन के साथ आंतरीक निवारक उपचार सुरू करना महिला को आयरेन फॉलिक एसित देना यदी आवशकता हो तो महिला को रेफर करें यदी जरूरी हो तो चाहले हैं झाल झाल